Everyone, welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं administration and art and architecture से related important mega test series में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। इससे पहले हम लोग ऑलरेडी टेस्ट सीरीज़ फाइव टेस्ट सीरीज़ कर चुके हैं, आज हमारी ये सिक्स टेस्ट सीरीज़ है। तो आज की क्लास में आपको एडमिनिस्ट्रेशन से यानी प्रशासन से रिलेटेड और आर्ट और आर्किटेक्चर यानी कि कला और वास्तुकला से रिलेटेड आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, चाहे वो एंशिएंट का हो चाहे वो मेडिएवल का हो। इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड आज की वीडियो में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है, क्योंकि आप सभी जानते हैं ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को आप सभी को मिलते हैं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए, चाहे आप CUET चाहे DUET, कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चलिए, आप सभी तैयार होंगे इस MEGA TEST SERIESAdministration के लिए। CUET का एग्ज़ाम तो यहाँ पर हो चुके हैं, लेकिन अब delhi university के लिए यहाँ पर अभी एग्ज़ाम होना बाकी है, जो कि नेक्स्ट मंथ होने के पूरे चांसेस हैं। तो आप लोग अपनी तैयारियों को लगातार करते रहिए, बिल्कुल आपको रुकना नहीं है। रिवीजन करते रहो, टेस्ट सीरीज से करते रहो और प्रैक्टिस करते रहो, ताकि आप सभी का एग्ज़ाम अच्छा हो। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस टॉपिक के क्वेश्चंस की तरफ कि यहाँ से किस तरीके से क्वेश्चन आपको आपके एग्ज़ाम में देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए, अगर आप सभी टेस्ट सीरीज़ के लिए स्टार्ट है तो एक बार जल्दी से कमेंट करके लिखिए कि आप सभी इस टेस्ट के लिए तैयार हैं। उससे पहले वीडियो को आप जल्दी से एक बार लाइक शेयर कर दो, ताकि और भी स्टूडेंट इस टेस्ट सीरीज़ से जुड़ सके और मैक्सिमम आप सभी इस टेस्ट सीरीज़ में पार्टिसिपेट करो। और आप सभी का रिस्पॉन्स टेस्ट सीरीज़ में बहुत अच्छा खासा रहा है, इसलिए ये टेस्ट सीरीज़ कंटिन्यू है। तो ये आगे भी कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि अभी delhi university का एग्ज़ाम बचा हुआ है, वो नेक्स्ट मंथ होने वाला है। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी उससे पहले आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस यहाँ कवर अप करा सके। इसके बाद मैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी रिलेटेड यहाँ पर आपके MEGA TEST SERIESAdministration चलाने वाली हूँ। वैसे तो आप सभी ने ऑलरेडी फाइव ईयर्स के क्वेश्चन पेपर कर चुके होंगे, अब आपकी बारी है प्रैक्टिस करने की। तो इसके बाद हम आगे और भी MEGA TEST SERIESAdministration जो लेकर के आऊँगी, वो delhi university में जिस तरीके से जिस पैटर्न से क्वेश्चंस पूछा जाता है वो सारी चीज़ें आपको उसमें देखने को मिलेगी। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो एक बार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लो। रात के साढ़े नौ बजे आपको चैनल पे वीडियो देखने को मिलेगी। तो इस चैनल से जुड़ने के लिए और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टेस्ट सीरीज़ की तरफ और देखते हैं कि इस टॉपिक से रिलेटेड आपके एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट, ये रहा आप सभी के सामने क्वेश्चन। आप सभी के सामने जब तक मैं क्वेश्चन रीड कर रही हूँ आपके पास सिर्फ उतना ही समय, ताकि आप लोग जल्दी जल्दी अपने क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पे दे सकें और ताकि आप लोगों का टाइम भी बचे और आप जितना भी आपके पास टाइम होता है एग्जाम में उसमें आप क्वेश्चंस कर सकें। ये आपके पास पहला क्वेश्चन है, एक तरफ ट्रेडिशन यानी परंपरा है और ये परंपरा कौन से स्टेट या राज्य में मनाया जाता है वो आपको बताना है, इसको मैच करना है। पहला आपका चापचर कुट महोत्सव जो कि मिजोरम में मनाया जाता है, या खोंगजोम परबा गाथा गीत जो कि मणिपुर में मनाया जाता है, थांगता नृत्य सिक्किम में। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा पेयर सही है, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से समझना है, आपको क्वेश्चन में पूछा है इनमें से कौन सा पेयर सही है। पहला ऑप्शन सिर्फ सही है, या पहला और दूसरा सही है, या पहला और दूसरा सही है, या फिर दूसरा और तीसरा सही है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। यहाँ पे दो ऑप्शन सेम हो गए हैं, बी और सी, और चलो कोई बात नहीं। तो आप लोगों को बताना और साथ ही साथ याद भी रखना है क्योंकि ये सिंगल भी आपके एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो आज हम आर्ट और आर्किटेक्चर और एडमिनिस्ट्रेशन हमारा टॉपिक है, तो सारी इस पूरे जितने भी इस वीडियो में आप क्वेश्चंस देखने वाले हो वो इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड है। तो चलिए, अभी तक आपने मैक्सिमम स्टूडेंट ने इसका रिस्पॉन्स कर दिया होगा। अगर आप लोगों को आंसर नहीं भी पता है लेकिन तब भी आपको पूरे ट्राई करना है कि आप सारे के सारे क्वेश्चंस का रिस्पॉन्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। और आपको कमेंट बॉक्स में ऐसे लिखना है कि फर्स्ट का आंसर ए है, बी सी डी जो भी है, लेकिन आपको यहाँ पे ज़रूर लिखना है कि कौन से नंबर का आप यहाँ पे आंसर बता रहे हैं। वीडियो के एंड में आप सभी मुझे बताएंगे। टोटल यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाले हैं। टोटल ट्वेंटी आउट ऑफ आप सभी का स्कोर कैसा रहा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बढ़ते अपने आंसर की तरफ। अगर मैं बात करूँ आपके चापचर कुट महोत्सव जो है वो मिजोरम में ही मनाया जाता है, तो ए ऑप्शन आपका सही है। तो पहले आपके ऑप्शन में ए देख लो कि कहाँ कहाँ पर है, तो यहाँ पर है, बी बी में भी है, सी में भी है, लेकिन डी में नहीं है। It means आपका डी आंसर तो होगा ही नहीं, ठीक है। नॉमिनेट आंसर करना आपको बिल्कुल आना चाहिए कि कैसे आप अपने आंसर को एलिमिनेट करोगे, उसको निकालना है ताकि आपको ईजी रहे। दूसरा है खोकजोम परबा गाथा गीत, बिल्कुल आपका जो खोजोम परबा गाथा गीत है ये भी आपके मणिपुर में मनाया जाता है। It means आपका दूसरा भी सही है, यानी कि आपका पहला होगा ही नहीं। और यहाँ पे मैंने बी और सी सेम ऑप्शन हो गया है, तो ये बी कह लो चाहे सी कह लो, राइट आंसर यही है कि पहला और दूसरा बिल्कुल सही है। लेकिन अगर हम बात करें तांगता नृत्य, ये सिक्किम का नहीं है। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि ये कौन से स्टेट का ये ट्रेडिशन है, जल्दी से कमेंट करके बताइए, तब मैं आप सभी को बताऊंगी। देखो पहला याद रखना है, दूसरा भी याद रखना है, कहीं भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। ये वीडियो आप चाहे नेट की भी प्रिपरेशन करेंगे, यूपीएससी तक के लेवल के ये क्वेश्चन हैं, आपको हर एग्जाम में ये यूज़फुल होने वाला है। तो वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना। चलिए, अभी तक आप सभी ने इसका रिस्पॉन्स कर दिया होगा। तो अगर हम बात करें आपके जो तांगता डांस है ये भी आपका सिक्किम का नहीं, ये अभी आपका कहाँ का है, मणिपुर का ही ट्रेडिशन है, ठीक है। तो इसी वजह से सी आप जो थर्ड ऑप्शन है वो गलत होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर चाहे आप बी कर लो चाहे सी कर लो, एक ही बात है, क्योंकि दोनों में यहाँ पे सेम हो गया है। बट आपको याद रखना है दो ए और बी यहाँ पे पॉइंट सही है। क्लियर हो गया। चलिए बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड पे दिखा दूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तो आपका चापरकुट जिलों में लोगों का सबसे बड़ा जो त्यौहार है वो झूम ऑपरेशन के पूरा होने के बाद ये मार्च में मनाया जाता है। तो याद रखना, अब झूम कल्टीवेशन इनका कंप्लीट होता है तो ये मिज़ोरम में ये त्यौहार मार्च में सेलिब्रेट किया जाता है और ये एक बसंत का त्यौहार है, स्प्रिंग फेस्टिवल है। इससे रिलेटेड ये भी पूछा जा सकता है कि ये कौन से मंथ में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं खोमजोम परवा ढोलक का उपयोग करते हुए मणिपुर में से गाथा गीत गायन की एक शैली जो 1891 में शक्तिशाली ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ मणिपुरियों द्वारा लड़े गए वीर युद्ध की कहानियों को ये दर्शाती है। यह मणिपुर में सबसे लोकप्रिय संगीत कला रूपों में से एक है जो देशभक्ति की भावनाओं को उत्तेजित करता है और एक समय के लोगों के बीच में ये राष्ट्रवाद आपको देखने को मिलेगा। तो आपने देखा कि ये कहाँ पर मनाया जाता है, आपके मणिपुर में। थर्ड अब में देख सकते हैं आप सभी कि आपका भी मैंने बताया तांग ता डांस, तो तांग ता डांस जो ये मणिपुर में के राजाओं द्वारा प्रचलित मार्शल आर्ट अभ्यास के लिए विकसित है। तो ये क्या है, आपका मार्शल आर्ट को प्रमोट करता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए और बी कुछ भी कह लो, लेकिन अगर ये सिंगल भी पूछ ले कि तांग ता डांस कौन से स्टेट का ट्रेडिशन है तो राइट आंसर क्या होगा, मणिपुर। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड ये रहा आप सभी के सामने, जिसमें आप सभी से पूछा गया है इनमें से किस कुषाण राजा ने संपूर्ण विश्व के स्वामी की उपाधि धारण की थी। Which of the following Kushan king who assume the title the lord of the whole world. आपके ऑप्शन है कदपीसिस फर्स्ट, कदपीसिस सेकंड, कनिष्क या फिर हुविशिका। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। कौन सा वो राजा है जिसने the lord of the whole world यानी संपूर्ण विश्व के स्वामी की जो टाइटल है उपाधि को धारण किया था। टाइटल भी आपको मैक्सिमम सबको पता होना चाहिए कि कौन से किंग ने या कौन से राजा ने कौन सी उपाधि धारण की थी। इस तरीके के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके आंसर की। तो अगर हम बात करें the lord of the whole world, ये टाइटल अडॉप्ट किया था आपके कदपीसेस सेकंड ने, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B होगा। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर बी लगाया है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन की भी बात कर लेते हैं। विम कदपीसेस आपको पता है ये अप्रॉक्सली नाइन टू हंड्रेड सी तक कुषाण के ये राजा थे।
रबातक शिलालेख के अनुसार वह विम तख्तों के पुत्र और कनिष्क के पिता थे। उन्होंने संपूर्ण विश्व की भगवान की उपाधि धारण की थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद रखना कि आपके विम कदपीसस जो है, और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कौन से इंस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है, रबातक इंस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग क्या बताया गया है कि जो विम कदपीसस सेकंड है वो विमा ताक्तों के बेटे हैं और इनके फादर कौन थे, कनिष्क। तो ये याद रखना, ये भी पूछा जाता है कि कौन से अभिलेख के अकॉर्डिंग ये बात बताई गई है, तो राइट आंसर क्या होगा, रबातक अभिलेख। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में मैंने आप सभी से पूछा है इनमें से कौन सा नाटक राजा पालक के शासनकाल के दौरान उज्जैनी का प्राचीन शहर में स्थापित था। Which of the following play is a set in the ancient city of Ujjaini during the reign of king Palak. आपके ऑप्शन है मृच्छकटिका, रघुवंश, श्री आदिकला या इनमें से कोई भी नहीं। क्वेश्चन समझ में आ गया, कौन सा प्ले यहाँ पर पूछा है जो आपके एंशिएंट सिटी उज्जैनी के टाइम पर था और उस समय जो यहाँ पे राजा था वो पलका था। तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है, कौन सा वो प्ले था। तो वो प्ले था आपका मृच्छकटिका। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो जिन भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर ए लगा है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन की भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में देख सकते हैं मृच्छकटिका की वर्तनी भी एक दा दस अभिनय संस्कृत नाटक है जिसका श्रेय शूद्रका को दिया जाता है। एक प्राचीन नाटक का जिसकी आमतौर पर तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से पाँचवीं शताब्दी ईस्वी के बीच कभी-कभी रहने के लिए माना जाता है। तो ये एक प्ले राइट है, आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो मृच्छकटिका ये क्या है, ये एक प्ले है, क्योंकि एग्जाम में ये भी चीज़ पूछी जाती है और ये ड्रामा आपका संस्कृत में आपको देखने को मिलेगा। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ही ईजी है। नृत्य करने वाली लड़की यानी कांस्य की मूर्ति इनमें से किस सभ्यता में पाई गई थी? Idol of dancing girl is found in which of the following civilization. इसके लिए तो आप, आपको जहाँ तक मुझे पता है इसमें से सारे के सारे जितने भी स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हैं, चाहे अभी लाइव देख रहे हैं चाहे वो बाद में ऑफलाइन देखेंगे, सभी इसमें किसी को भी ऑप्शन पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम सबको पता है कि आइडल ऑफ डांसिंग गर्ल की जो हमें मूर्ति ब्रोंज की देखने को मिली है वो हमें कहाँ पर देखने को मिली है, मोहनजोदड़ो में, ठीक है, या मोहनजोदारो में। और ये कहाँ पर है आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी की सभ्यता में। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B है। तो ये तो किसी ने भी गलत नहीं करा और ये तो आप सभी को ऑलरेडी बहुत अच्छे से पता भी है। चलिए फिर भी मैं एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं। मोहनजोदारो में पाई जाने वाली डांसिंग गर्ल की एक ऐसी कलाकृति है जो प्राचीन काल के स्थापत्य के चमत्कारों को दर्शाती है, जो पहले गहरे दबे हुए थे लगभग।
4500 ईयर्स यहाँ पे ओल्ड है और यहाँ पे लड़की को नाचते हुए दिखाया है जिसका 10.8 सेंटीमीटर आपको कांस्य की प्रतिमा देखने को मिलेगी। 1926 में सिंधु घाटी की सभ्यता जो है, सिंधु घाटी की सभ्यता के मोहनजोदारो में आपको ये नौवीं गली पर टूटे हुए घर से मिली थी। ठीक है, ये कहाँ पर मोहनजोदारो में मिलती है, कब मिली थी याद रखना 1926 में एक टूटा हुआ घर था, उसका नाइन्थ लेन है, वहाँ पर आपको ये डांसिंग गर्ल की मूर्ति देखने को मिलती है। क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आपसे पूछा श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी चार मठों की स्थापना किसने की थी? Who establish the four monasteries Sringeri, Badrinath, Dwarka और पुरी। आपके ऑप्शन है रामानुज, अशोक या फिर शंकराचार्य या फिर माधा माधव विद्यारण्य। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ ये चार मोनास्ट्रीज जो हैं, जो चार मठ हैं, इसकी स्थापना किसने की थी? आपके पास यहाँ चार ऑप्शंस हैं, तो जल्दी से बताइए, आपके पास टाइम है। मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन पढ़ने तक की आपके पास टाइम है ताकि आप जल्दी जल्दी आप यहाँ प्रैक्टिस रहेगी, क्योंकि आप सभी को पता है आप सभी को ऑनलाइन एग्जाम है, तो आप क्या कर सकें, कम टाइम में आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस करके आ सकें। तो अगर आपके क्वेश्चन में ये एग्ज़ाम आ जाए तो याद रखना आपके ये जो चारों ये मठ हैं, चारों जो आपके मोनास्ट्रीज हैं, ये स्थापना शंकराचार्य ने की थी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। वैसे मैक्सिमम इनसे ये आंसर आप सभी का करेक्ट होगा, तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर सी लगाया वो बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की भी। तो याद रखना आदि शंकराचार्य ने प्रायद्वीप के चारों कोनों को पांच प्रमुख मठों की स्थापना करके भारतीय उपमहाद्वीप की कृपा की कामना की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको चाहो तो आप नोट डाउन कर लेना। ठीक है, ये नॉर्थ है, ये आपका ईस्ट है, ये आपका वेस्ट है और ये आपका साउथ है। ठीक है, ये चारों डायरेक्शन में इन्होंने यहाँ पर बनाया हुआ था। सबसे पहले आप देख सकते हो नॉर्थ में इन्होंने कौन सा बनाया है, नॉर्थ में आपका ज्योति मठ। ठीक है, नॉर्थ में आपका ज्योतिर्मठ बनाया है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे साउथ में, दक्षिण में आपका यहाँ पर इन्होंने क्या बनाया आपका श्रृंगेरी या फिर कांची। ईस्ट में बात करेंगे तो इन्होंने कौन सा बनाया मठ, पुरी, और वेस्ट में आपका है द्वारका। ठीक है, कौन सा किस डायरेक्शन में ये भी याद होना चाहिए, कभी भी एग्जाम में किसी भी तरीके से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। अद्वैत वेदांत के दर्शन का प्रचार करने के लिए और सनातन धर्म की अवधारणा को प्रचारित करना, इस प्रकार धर्म या धार्मिकता के लोगों के जीवन में तरीके के रूप को ये स्थापित करता है। ठीक है, तो इसी वजह से ये आप देख सकते हो आदि शंकराचार्य ने आपके चारों डायरेक्शन में यहाँ पर मठ बनवाए थे। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप सभी से पूछा गया है गुप्ता साम्राज्य की बाघ पेंटिंग इनमें से किस भारतीय राज्य में पाई जाती है? Bagh painting of Gupta period was found in which of the following Indian state. आपके ऑप्शन है बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या महाराष्ट्र। पहले तो आपको यही एक चीज़ पता होनी चाहिए कि बाघ पेंटिंग जो है वो किस में पाई गई थी, गुप्ता एम्पायर में, गुप्ता साम्राज्य में। ये भी एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है। क्वेश्चन कुछ भी घुमाकर पूछा जा सकता है। तो जब आप यहाँ क्वेश्चन कर रहे हो तो आपको सिर्फ ये ऑप्शंस क्या दिए इन पे फोकस नहीं, इसके अलावा और क्या-क्या बन सकता है क्वेश्चन इस पे भी फोकस करना है। तो अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए बाघ पेंटिंग ये कहाँ की है, तो ये गुप्ता साम्राज्य की है। नेक्स्ट अब आपसे पूछा गया ये भारत राज्य में कहाँ पर पाई गई थी, तो राइट आंसर क्या है आपका, मध्य प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो जितने भी स्टूडेंट हैं वो क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। अब हम बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। तो आप लोग देख सकते हो बाघ ये गुफा है मध्य भारत में, मध्य प्रदेश में, राज्य में धार जिले के बाघ शहर में विंध्य के दक्षिणी ढलानों के बीच स्थित नौ रॉक कट स्मारकों का एक समूह है। तो बाघ टाउन आप देख सकते हो धार डिस्ट्रिक्ट में, जो कि मध्य प्रदेश में, सेंट्रल इंडिया में। एक चीज़ याद रखना है, ये लोग आपसे डिस्ट्रिक्ट भी पूछ सकते हैं, तो धार डिस्ट्रिक्ट है जो कि मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है जो कि आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आप सभी से पूछा है नचिकेता और यम के बीच जो बीच यहाँ पे प्रसिद्ध संवाद हुआ था उसका उल्लेख हमें किस में देखने को मिलता है। The famous dialogue between Nachiketa and Yama is mention in the, आपके ऑप्शंस है छांदोग्य उपनिषद, मुंडक उपनिषद, कठोपनिषद या केनोपनिषद। तो जल्दी से बताओ इनमें से कौन सा वो उपनिषद है जिसमें आपके नचिकेता और यम के बीच में जो यहाँ पर डायलॉग, यहाँ पे इनका संवाद हुआ था वो किस में देखने को मिलता है। इस तरीके का आपको यूजीसी नेट की जब आप आगे प्रिपरेशन करेंगे उस तरीके का क्वेश्चन आपको वहाँ भी देखने को मिलने वाला है। तो अगर हम बात करें नचिकेता और यम के बीच जो संवाद हुआ था उसका उल्लेख आपको कहाँ पर मिलता है, कठोपनिषद में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर सी लगाया वो बिल्कुल करेक्ट है। बात करेंगे इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो नेक्स्ट स्लाइड पे आप देख सकते हैं कठोपनिषद को एक प्रमुख उपनिषद जिसमें कुल 108 में इसके रूप में माना जाता है और इसका महत्व का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके कई श्लोक भगवत गीता में भी पाए जाते हैं, जिसकी रचना के बाद 1500 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी। वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ऐसा कौन सा उपनिषद है जिसके मैक्सिमम श्लोक आपको भगवत गीता में भी देखने को मिलते हैं। तब भी राइट आंसर क्या होगा, कठोपनिषद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट की तरफ।
क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया मौर्य साम्राज्य में देवत अध्यक्ष पद का संबंध किससे है? In the Mauryan empire the post Devat Adhyaksh is related to store house, crown land, custom या फिर रिलीजियस इंस्टीट्यूशन। स्टोर हाउस से है, क्राउन लैंड से है, जो कि प्रथाएं से है, या फिर धार्मिक संस्थान से है। ये क्वेश्चन पूछा गया है। मौर्यन एम्पायर की बात कर रहे हैं, तो अगर आपने मौर्यन एम्पायर पढ़ा होगा तो आप लोगों ने एडमिनिस्ट्रेशन का टॉपिक भी बहुत अच्छी तरीके से करा होगा। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए तो मौर्य साम्राज्य में देव अध्यक्ष की जो पद है इसका संबंध किससे है? स्टोर हाउस से, क्राउन लैंड से, कस्टम से या फिर रिलीजन से। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में है तो याद रखना ये आपके रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, धार्मिक संस्थान से है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. तो जितने भी स्टूडेंट ने क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन डी लगाया वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा गया है मौर्य साम्राज्य में बाजारों की देखभाल कौन करता था और गलत प्रथाओं की जांच करता था? In the Mauryan empire looked after market and check wrong practice. आपके ऑप्शंस हैं समस्त अध्यक्ष, सीता अध्यक्ष, अकर अध्यक्ष या मान अध्यक्ष। ठीक है, मौर्य साम्राज्य में जो मार्केट की सारी चीज़ें देखते हैं कि और वहाँ पे क्या क्या गलत चीज़ें हो रही हैं, उन सब की जो जांच पड़ताल करने वाला, इनमें से वो कौन है, ये चीज़ आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। आपके ऑप्शन हैं समस्त अध्यक्ष, सीता अध्यक्ष, अकर अध्यक्ष या फिर मान अध्यक्ष। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको कभी देखने को मिले तो याद रखना इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, समस्त अध्यक्ष। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन बहुत अच्छा है, कभी भी कहीं भी पूछा जा सकता है। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन है और क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा रहा है डोलमेन्स क्या है, व्हाट आर डोलमेन्स। आपके ऑप्शन है another name of microlithic tombs, a tool है ये एक जो कि न्यूलिथिक मैन इसे के द्वारा यूज़ किया जाता था। ये दूसरा नेम है आपका मेगालिथिक टॉम का, या फिर ये human race to which the Dravidian belong, या फिर वो मानव जाति जिससे द्रविड़ थे। तो आपको बताना है कि डोमेन्स क्या है। आपको पता है delhi university में इसी तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, बस आपको यहाँ पे एक नाम लिख के दे देंगे और ऑप्शन ऐसे दे देंगे और बताए पूछेंगे बताओ कि ये वर्ड किसके लिए उपयोग करा गया है। तो अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए, याद रखना डोलमेस क्या होता है, तो ये आपका मेगालिथिक टॉम से इनका दूसरा नाम है, महापाषाण मकबरों का ये दूसरा नाम है। इस क्वेश्चन का right answer option number C है। तो अभी तक स्टूडेंट हमने टेन क्वेश्चन कर लिए हैं, तो आप लोग जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओगे आउट ऑफ टेन आप सभी का स्कोर कैसा रहा है। ठीक है, डोलमेस याद रखना, ये भूलना मत, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कभी भी किसी भी एग्जाम में भी आपको ये देखने को मिल सकता है। तो अब जल्दी से एक बार आप सभी कमेंट करके बता दो कि आउट ऑफ टेन आप सभी का स्कोर कितना हुआ। और वीडियो को अगर अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया तो एक बार जल्दी से लाइक शेयर कर दीजिए और जल्द जितना ज़्यादा हो सके शेयर करो, ताकि और भी स्टूडेंट इससे जुड़ सके। और मैं इतनी मेहनत करती हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए यहाँ पे सर्च करके देन तब यहाँ पर क्वेश्चंस बनाती हूँ, तो उसके लिए भी आपको पूरा सपोर्ट करना चाहिए। चैनल पे सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया है। और मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको एग्ज़ाम आने से पहले मैक्सिमम यहाँ पे आपकी प्रैक्टिस करा सकूँ। चलिए, अभी तक आपने लाइक शेयर कर दिया होगा, इसकी एक्सप्लेनेशन की भी बात करते हैं। और ये मैं आपको दिखा दूं कि डोलमेन्स दिखता कैसा है। तो देखो ये कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है। तो डोलमेन्स आर मेगालिथिक टॉम, ये क्या है आपका मेगालिथिक कब्र है ये। वह दो या दो से अधिक सीधे पत्थरों से बना हुआ है, ये आप देख सकते हो। और एक ही पत्थर दफन स्थल के पार पड़ा होता है। तो याद रखना, बहुत से स्टूडेंट के लिए क्वेश्चन नया होगा, बहुत लोगों को इसके बारे में पता होगा, लेकिन जिन्हें नहीं पता था वो आज उन्होंने इस वीडियो के थ्रू देख लिया है। आप लोग नहीं भूलोगे क्योंकि मैंने यहाँ पे पिक्चर भी लगा दी है, तो पिक्चर आपके माइंड में रहेगी, तो अब आपका एग्जाम में ये गलत नहीं होने वाला है, ठीक है। तो डोलमेन क्या है, ये आपका मेगालिथिक टॉम्ब है, मेगालिथिक में ये कब्र है। क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन में मैंने आपसे पूछा है, मोहर पर चित्रित पुरुष देवता किससे घिरे हुए हैं? The male deity pictures on seal is surrounded by lion, deer, elephant, buffalo, deer, water buffalo, tiger या लॉयन, टाइगर, एलिफेंट, राइनो या फिर बफेलो, डियर, राइनो, टाइगर या बफेलो। बहुत ही इजी है ये, तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तो जल्दी से बताओ, जो मोहर है, जो सील आपको देखने को मिलती है आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन में, उसमें ये जो पुरुष देवता है वो किससे घिरे हुए थे? जल्दी से कमेंट करके बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। वैसे ये क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होने वाला है क्योंकि ये क्वेश्चन आप सभी सही कर लेंगे, क्योंकि इसके बारे में आप सभी को पता है कि जो मोहर बनी थी उसमें जो पुरुष देवता है वो किससे घिरे हुए थे? बाघ से, हाथी से, गेंडा से और भैंस से, यानी कि टाइगर, एलिफेंट, राइनो और बफेलो। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C है। तो मैक्सिमम स्टूडेंट का तो ये सही होगा, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं है। बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मोहनजोदारो में ये पाई गई थी पशुपति की मोहर। सींग वाले नर देवता चार जानवरों से घिरे हुए थे, एक तरफ हाथी था, एक तरफ बाघ, दूसरी तरफ भैंस और गैंडे थे, ठीक है। साथ ही साथ एक याद रखना है कि मंच के नीचे जो है आपको दो हिरन भी देखने को मिलते हैं जो कि पीछे की ओर देख रहे होते हैं। और मोहर का जो शीट था वो क्या था, चार सात चित्र है, यानी कि आप सील आर सेवन पिक्टोग्राफ, इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, कुछ भी। तो याद रखना ये पशुपति सील है, कहाँ पर मिली थी? मोहनजोदारो में मिली थी। इसमें चार एनिमल्स मिलेंगे, एक तरफ आप देखोगे एलिफेंट और टाइगर और दूसरी तरफ देखोगे बफेलो और राइनो, ठीक है। और एक आप देखोगे दो, क्या बैकवर्ड साइड पे आप देखोगे जो पीछे ये हिरन देख रहे हैं बैकवर्ड, वो है आपके दो डियर भी दिखने को मिलते हैं। और टॉप पर आप देखोगे सील आर सेवन पिक्टोग्राफ है। चलिए मैं आपको ये दिखा देती हूँ, वैसे तो आप सभी ने ये ऑलरेडी देखा हुआ है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये रहे आपके पशुपति, ठीक है। यहाँ पर आप देखो एलिफेंट और ये रहा टाइगर, ठीक है। राइट साइड पर कौन है आपके? एलिफेंट और टाइगर है। लेफ्ट साइड पे देखो आपके राइनो है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना है आप सबको। ये लेफ्ट है, आपके एग्जाम में राइट और लेफ्ट भी पूछा जाता है, ठीक है। तो ये आप पशुपति सील देख सकते हो जिसने भी ये नहीं देखा है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा है मिट्टी और भूरे से काले रंग से बनी हुई पत्थर की चूड़ियाँ कहाँ पाई गई थी? स्टोनवेयर बैंगल्स, ठीक है। क्वेश्चन है stoneware bangles made of clay, जो किससे बनी हुई थी? क्ले से, और grey to black in colour are found from. आपके ऑप्शन है Lothal and Harappa, Kalibangan and Harappa, Lothal and Mohenjodaro या मोहनजोदारो और हड़प्पा। तो जल्दी से बताइए कि आपके जो स्टोनवेयर बैंगल्स हैं जो कि क्ले से बने हुए थे ये कहाँ पर पाए गए थे? आपके पास यहाँ चार ऑप्शन है, कंफ्यूज आप में से किसी को भी नहीं होना है, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट्स को गलत भी कर देते हैं क्योंकि मैक्सिमम सबको पता है कि जो बैंगल्स है, जो चूड़ियाँ हैं वो हमें कहाँ देखने को मिलती है? कालीबंगा में। तो वो इसको भी ऑप्शन लगा कर आ जाते हैं, बट ऐसा आप लोग बिल्कुल भी मत करना। आपसे स्टोन वेयर बैंगल्स पूछा है तो याद रखना आपके एग्जाम में स्टोन वेयर बैंगल पूछे तो याद रखना ये आपको मोहनजोदारो और हड़प्पा में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. Correct answer क्या होगा? Option number D. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या था? Option D, Mohenjodaro and Harappa. चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, यहाँ पे नंबरिंग थोड़ी गलत हो गई बट चलो कोई बात नहीं। ये क्वेश्चन थर्टीन है। क्वेश्चन थर्टीन में पूछा गया है इनमें से कारीगरों का कौन सा वर्ग उत्तर वैदिक काल में भी पवित्र धागा समारोह का हकदार था? Who among the following sections of the artist was entitled to the sacred thread ceremony even during the later Vedic period? आपके ऑप्शन है पोर्टर्स यानी कुम्हार, वीवर्स यानी बुनकर, कारपेंटर यानी बढ़ई, चैरियट मेकर यानी कि रथ बनाने वाले। तो क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया, इनमें से वो कौन सा कारीगर था जो आपके उत्तर वैदिक काल में भी पवित्र धागा समारोह का अधिकार था, ठीक है, उसमें उसका हकदार था। पवित्र धागा समारोह यहाँ पे सेरेमनी होती थी ये वाली, तो इसमें से वो कौन सा कारीगर है जो इसके हकदार था? तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ये, थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए तो याद रखना कौन सा यहाँ पर आपका आर्टिस्ट या कारीगर इसका हकदार था, तो वो था आपका चैरियट मेकर, रथ बनाने वाला। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। अगर आप लेटर वैदिक टेस्ट की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि आपके वैदिक लेटर वैदिक ग्रंथ में एक तरफ तीन उच्च आदेशों और दूसरी तरफ आपको शूद्रों के बीच सीमांकन की रेखा खींचते हैं, ठीक है।
यहाँ पर रथकार या रथ निर्माता जैसे कारीगरों के कुछ वर्गों को उच्च दर्जा प्राप्त है। वे पवित्र धागा समारोह के भी हकदार थे। स्त्रियों को भी निम्न स्थान पर दिया जाता है। याद रखना, लेटर वैदिक पीरियड के समय पर वुमेन की कंडीशन कैसी है, लोअर पोजीशन है। ठीक है, कैसी पोजीशन है, लोअर पोजीशन है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। यहाँ पे चलो नंबरिंग वो हो गई है, लेकिन काम कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पूछा गया है, उत्तर वैदिक काल में राज्यपाल को क्या कहा जाता था? Governors in the later Vedic period. आपके ऑप्शन से अध्यक्ष, अश्वपासो या फिर ग्राम्यवादीन या फिर स्थपतिस स्थपतिस। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, जो लेटर वैदिक पीरियड में जो गवर्नर होते थे उन्हें क्या कहा जाता था। आप लोगों ने लेटर वैदिक वैदिक पीरियड का ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेशन करा होगा, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हो गया, जिसको आप देख सकते हो इनका मेन फंक्शन क्या होता है, चीफ जज होते हैं ये। ठीक है, तो अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर हम बात करेंगे आपके अश्वपास की, तो इनका फंक्शन क्या होता था, ये होते थे यहाँ के अकाउंटेंट। ठीक है, तो ये यहाँ पर क्या होते थे, ये यहाँ पर अकाउंटेंट होते थे। नेक्स्ट अगर कभी आपसे ये भी आपको याद है, जैसे आपके ताक्षसेन है, तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ताक्षसेन नाम के जो यहाँ पर थे ये कौन होते थे, तो ये होते थे आपके कारपेंटर। ठीक है, आगे मैं आपको कुछ और भी बता देती हूँ ताकि इनमें से कुछ भी आपके एग्जाम में आ जाए तो आप लोग इसको ईजिली से कर सकते। आगे मैं अगर आपको कुछ और भी नेम बताऊं, जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको पता होगा व्रजापति। ठीक है, तो व्रजापति का काम क्या होता था, इनका ये होते थे आपके ऑफिसर्स इंचार्ज। आप लोग चाहो तो नोट डाउन कर लो, बाकी जिन भी स्टूडेंट को ये पता है बहुत अच्छी बात है, आप सभी की रिवीजन हो जाएगी। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे आपके पुरोहित की, तो यहाँ पर आपको पता है कि पुरोहित का काम क्या होता है, तो पुरोहित आपके क्या होते थे, ये प्रिस्ट होते थे वहाँ के। ठीक है, वहाँ के ये पुजारी होते थे। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे हम नेक्स्ट की अगर हम बात करें जो कि है आपका सेनानी। अगर पूछ लिया जाए सेनानी का क्या काम होता है, ये कौन होते थे आपके वैदिक पीरियड में, तो याद रखना सेनानी ये क्या थे आपके सुप्रीम कमांडर इन चीफ होते थे। तो सुप्रीम कमांडर इन चीफ भी पूछ लिया जाए तो राइट आंसर क्या होगा आपका, सेनानी।
क्लियर हो गया। नेक्स्ट अगर हम कुछ और भी अगर आप देखोगे, नेक्स्ट अगर आपसे पूछ लिया जाए आपका ग्रामणी, ठीक है, तो ग्रामणी का काम क्या होता था, ये होते थे आपके head of the village. Village के जो हेड होते हैं ना उन्हें ग्रामणी कहा जाता है। ग्राम से आपको समझ में आ रहा है कि ये गांव की बातें हो रही है। तो ये सारा कुछ है जो आपको लिखना है। अगर मैं आपको कुछ और बताऊं तो आपको यहाँ पे स्पासस, स्पासस से आपको समझ में आ रहा है कि ये कौन होते होंगे, जो स्पाइस का काम, जो जासूस का काम करते थे या फिर जो मैसेंजर होते हैं, ठीक है, जो मैसेज देते हैं। तो आपको पता है जासूस का काम क्या होता है ऑलरेडी। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे और, तो यहाँ पर आपको याद रखना है यही कुछ इंपॉर्टेंट है। लाइक अगर आपसे पूछ ली जाए सुत कौन होते हैं, तो सुत अगर आपके एग्जाम में पूछे हैं तो ये चैरियोटर होते हैं। तो इसी तरीके के आपको लेटर वैदिक पीरियड के सारे ये सारे लोगों के नाम याद होने चाहिए, कौन से ऑफिसर्स थे, कैसे थे और वो किस काम के लिए थे, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। इतना मैंने आपको करा दिया, बाकी आप लोग ऑलरेडी जाकर के चेकआउट करना और आपने जो भी नोट्स बनाए इससे रिलेटेड उसको कंप्लीट कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 में मैंने आप सभी से पूछा था which among the following was not the reason, question में नॉट है, not the reason for the increase in king power in the later Vedic period. इनमें से कौन सा उत्तर वैदिक काल में राजा की शक्ति में वृद्धि का कारण नहीं था। ठीक है, आपके ऑप्शंस यहाँ पर दे रखा है, युद्ध में राजाओं का सफल नेतृत्व, बेहतर सैन्य आयोजनों का विकास, राज्य के आकार में वृद्धि या राजत्व में देवत्व के विचार का उदय। तो successful leadership of the king in war, development of better military warheads, increase in the size of the kingdoms या फिर emergence of the idea of dignity in kingship. तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसमें से कौन सा एक रीज़न नहीं है जिसमें आपके राजा की जो पावर है जो इंक्रीज हो रही है उसके बारे में नहीं बताता है। तो अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो याद रखना ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जो आपके, आपके जो डिवाइनिटी का जो आइडिया है उसका किंगशिप पे जो यहाँ पर उदय हो रहा है इसका ये कोई एक्चुअल रीज़न है ही नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी स्टूडेंट ने 14 का ऑप्शन नंबर डी बताया वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 में पूछा गया है इनमें से किस शासक ने राम और सीता और देवनागरी कथा राम सिया की आकृतियों वाले कुछ सिक्के जारी किए थे। Who among the following ruler issued some coins with figures of Ram and Sita and Devanagari legend Ram Siya? आपके ऑप्शन है भोज, सिद्धराज जयसिम्हा, जैनुल आबिदीन या फिर अकबर। तो इनमें से वो कौन सा रूलर है जिसने आपकी कथा जो राम सिया की थी उनकी आकृतियों वाले सिक्के जारी किए थे, इसमें से वो कौन सा शासक है, इसमें से वो कौन सा रूलर है, ये चीज़ आपसे यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछी जा रही है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। जब तक आप कमेंट करके बता रहे हैं तो जो भी स्टूडेंट चैनल पे नए आए हमारे चैनल पे और फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं, Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको पीडीएफ चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए, सिलेबस चाहिए, वो सब के लिए Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा Telegram Channel आपके डाउट और क्वेरी के लिए, तो दोनों Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। आपको कोई भी डाउट और क्वेरी है तो वहाँ पर आप लोग पूछ सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। जो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो राम सिया वाले जो आकृति वाले सिक्के हैं वो किसने जारी किए थे, अकबर ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो जिस भी स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन का right answer option number D लगाया वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। महान मुगल शासक ने अपने नए धार्मिक विचार के हिस्से के रूप में हिंदू देवताओं राम और सीता का सम्मान करते हुए सिक्के को जारी किया था, जिसमें उन्होंने सभी धर्मों का एक मिश्रण बनाया था। तो राम और सीता को चित्रित करने वाले सिक्के चांदी और सोनों दोनों के जारी किए गए थे। तो याद रखना, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है जो सिक्के जारी हुए थे वो कौन किसके थे, तो वो सिल्वर के भी थे, गोल्ड के भी थे, चांदी के भी थे और सोने के भी थे। 1605 में अकबर की मृत्यु के ठीक बाद इसका खनन जो है वो समाप्त हो जाता है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 में पूछा गया है, मुगल स्कूल ऑफ पेंटिंग ने भारतीय लघु श्रवण पुनर्वास प्रशिक्षण और परामर्श के विभिन्न स्कूलों की रीढ़ की हड्डी का स्तंभ बनाया। इनमें से कौन सी चित्रकला शैली मुगल चित्रकला से प्रभावित नहीं थी? क्वेश्चन में पूछा है नहीं थी। The Mughal school of painting form the spinal column of the various schools of Indian miniature, auditory rehabilitation, training, counseling. Which one of the following painting style was not affected by the Mughal painting? तो इनमें से वो कौन सी वो है जो आपके मुगल पेंटिंग से अफेक्टेड या प्रभावित नहीं है? पहाड़ी, राजस्थानी, कांगड़ा या फिर कालीघाट। क्वेश्चन समझ में आया? प्रभावित नहीं है ये चीज़ आपसे पूछी जा रही है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर आप सभी के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि कौन सी इसमें से आपकी मुगल पेंटिंग से प्रभावित नहीं है, तो वो था आपका कालीगढ़। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। तो 16 का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. वैसे तो यहाँ नंबरिंग की हुआ तो ये क्वेश्चन नंबर 17 हुआ, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया Pahari school, Rajput school, Mughal school और कांगड़ा स्कूल किसकी कला में विभिन्न शैलियों का प्रतिनिधित्व करते हैं? The Pahari school, Rajput school, Mughal school and the Kangra school represent different style in the art of architecture, painting, dancing या फिर म्यूजिक। वास्तुकला, पेंटिंग है या फिर आपका नृत्य है या फिर संगीत है। ये जो आपके पहाड़ी स्कूल है, राजपूत स्कूल है, मुगल स्कूल है, कांगड़ा स्कूल है, ये किस कला में विभिन्न शैलियों का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो वो करते हैं आपके पेंटिंग का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर बी लगाया वो बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा है तानसेन, बैजू बावरा और गोपाल नायक जैसे संगीतकारों ने गुरु स्वामी हरिदास से प्रशिक्षण प्राप्त किया है। स्वामी हरिदास के अनुयायियों द्वारा कितने संगीत पूजा केंद्र स्थापित किए गए थे? म्यूजिशियन है लाइक आपके तानसेन, आपके Baiju Bawra, Gopal Nayak had received training from the master Swami Haridas. How many music worship centre has been set up by the follower Swami Haridas? 5, 4, 3 या 2। तो यहाँ पर बात की गई है कितने संगीत पूजा केंद्रित स्थापित किए गए हैं, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो याद रखना अगर ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिले तो टोटल इन्होंने फाइव, कितने फाइव संगीत पूजा केंद्र स्थापित किए थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हो गया। चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। Which among the following port was called Babul Makka during the Mughal period? Mughal काल में इनमें से किस बंदरगाह को बाबुल मक्का कहा जाता है? कैलिकट, भरूच, कैम्बे या फिर सूरत। इनमें से किस बंदरगाह को बाबुल मक्का के नाम से जाना जाता है? इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है। क्वेश्चन आप सभी को समझ में आएगा कि बाबुल मक्का जो है, जो कि मुगल के समय का है, तो ये, ये कौन सा आप लोगों का बंदरगाह है, ये आपसे पूछा है। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाए तो राइट आंसर कौन सा होगा? सूरत का पोर्ट, ठीक है, सूरत का बंदरगाह है जिसको बाबुल भी मक्का भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. बात करेंगे इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मुगल काल के हज के लिए हज यात्री जो है सूरत के मक्का जाया करते थे और इसीलिए सूरत को मक्का द्वार और बाबुल मक्का और मक्का वारी के नाम से जाना जाता है। तो देखो अभी मैंने आप लोगों से बाबुल मक्का पूछा है, आपके एग्जाम में मक्काई द्वार और यानी कि मक्का बारी भी पूछा जा सकता है। तो याद रखना ये लोग पिलग्रिमेज यात्रा करते थे मक्का से आपके हज से हज तक जाते थे, आपके हज से सूरत तक मक्का जाने के लिए, तो इसीलिए इसको ये नाम दिया गया है। तो अब आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, वैसे ये क्वेश्चन 21 होगा। अब आप लोग मुझे 20 आउट ऑफ स्कोर कितना रहा है, क्योंकि अभी हमारा ऊपर नंबरिंग गलत हो चुका है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आउट ऑफ 21 आप सभी का स्कोर कैसा रहा। लास्ट क्वेश्चन है, during the reign of the which ruler use of halo और divine light was started in painting. Painting में हेलो या डिवाइन लाइट का इस्तेमाल किस शासनकाल के द्वारा शुरू किया गया था? इल्तुतमिश, औरंगजेब, जहांगीर या फिर अकबर। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कौन सा वो रूलर है जिसने यूज़ किया था हेलो और डिवाइन लाइट। ये पेंटिंग इन्होंने स्टार्ट करी थी, वो कौन सा रूलर है? तो वो थे आपके जहांगीर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number C. तो क्वेश्चन नंबर 20 का right answer option number C है। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। बात करेंगे अब इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो नेक्स्ट स्लाइड पे आप देख सकते हैं राजा के सर के पीछे हेलो या फिर दिव्य रोशनी का प्रयोग मुगल राजा जहांगीर के शासनकाल से ये शुरू हुआ था। इस पेंटिंग के अलावा शिकार, लड़ाई और शाही दरबार के कुछ दृश्य, चित्रकला में प्रगति हुई और जानवरों के चित्र भी जहांगीर के समय पर बनाए गए थे। क्लियर हो गया? तो स्टूडेंट जल्दी से आप सभी मुझे कमेंट करके बताओ आउट ऑफ 21 आप सभी का स्कोर कैसा रहा और आज की वीडियो, आज का क्लास, आज का लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप नेक्स्ट जो वीडियो है, नेक्स्ट जो टेस्ट सीरीज चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं किस टॉपिक पर या फिर एंशिएंट मेडिएवल वर्ल्ड। वरना अब मैं आप सभी को बता दूं जो नेक्स्ट मैं यहाँ पर लेकर आने वाली टेस्ट सीरीज वो वर्ल्ड हिस्ट्री के ऊपर होने वाला है। तो अब जो आप लोगों को पढ़कर आना है वो वर्ल्ड हिस्ट्री का टॉपिक पढ़ के आना ताकि आप लोग वो क्वेश्चंस अच्छे से कर सकें। अदरवाइज अब आप किस पर टेस्ट सीरीज चाहते हो, कौन से टॉपिक पर, तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। बाकी जब तक आप कमेंट करके बताएंगे तो याद रखना अभी आगे जो टेस्ट सीरीज वर्ल्ड हिस्ट्री पे आपको देखने को मिलेगी। लेकिन इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे मैं ज़्यादातर टेस्ट सीरीज क्वेश्चंस लेकर के आऊँ तो आप मुझे कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो आप सभी को हेल्पफुल रही होगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर अगर अभी तक नहीं किया एक बार जल्दी से लाइक शेयर कर दो। कमेंट करके ज़रूर बताना आप सभी का स्कोर कैसा रहा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो। रात के 9:30 बजे आपको चैनल पर वीडियोज़ या टेस्ट सीरीज देखने को मिलेगी। Telegram Channel आपको लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है। बाकी हिस्ट्री स्क्वाड विद सिद्धि, नहीं तो history Edupoint आप लोग सर्च करेंगे तो आप लोगों को मैं वहाँ पे इजीली से ही मिल जाएगा, आप लोग जाकर उसको फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है history Edupoint, जाकर के मुझे फॉलो कर लीजिए। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी आप Telegram Channel के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम हैंडल के थ्रू भी पूछ सकते हैं। Paid Classes आप सभी को लेनी है अगर, तो नया बैच हमारा स्टार्ट होने वाला है CUET के लिए, तो आप लोग जल्दी से इनरोलमेंट करवा सकते हैं। जो, जो भी स्टूडेंट 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और Paid Classes चाहते हैं तो आप लोग इनरोलमेंट कर सकते हैं। WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, बाकी की इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएगी। तो मिलते हैं स्टूडेंट अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आशा करती हूँ आपको आज की वीडियो और टेस्ट सीरीज़ में हेल्पफुल रही होगी और इसके बावजूद आपको कोई भी डाउट और क्वेरी है आप मुझे कमेंट करके कमेंट करके अपने सारे डाउट पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो चलिए स्टूडेंट आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.